आज मैं हेल्दी और टेस्टी गुड़ की मिठाई बनाऊँगी। गुड़ और गेहूँ के आटे से बनाऊँगी। इसको आप स्टोर करके डेढ़ दो महीने तक रख सकते हैं। ये मिठाई ख़राब नहीं होगी, बहुत ही हेल्दी होती है। गुड़ में अधिक मात्रा में प्रोटीन और आयरन, कैल्शियम पाया जाता है, जो हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। गेहूँ के आटे में विटामिन, कैल्शियम होता है। ये दोनों चीज़ हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट होती है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। इसमें मैं घी कम इस्तेमाल करी हूँ, आप चाहें तो एक कटोरी भर के घी इसमें डाल सकते हैं।
नमस्कार, वैष्णवी हेल्दी फ़ूड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ, प्लीज़ यदि हमारी वीडियो आपको ज़रा से भी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ यदि चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करना ताकि नई नई रेसिपी के नोटिफिकेशंस आप सबको मिलते रहें।
तो गुड़ आटे की पापड़ी बनाने के लिए मैं जो सामान ली हूँ आपको बता दे रही हूँ, सही नाप बताऊँगी जिससे आपके गुड़ आटे की पापड़ी ख़राब ना हो और एकदम सरल तरीके से बताऊँगी। ये जो मैं कटोरी ली हूँ, तीनों कटोरी सेम है, साइज़ बराबर है, छोटी बड़ी नहीं है। दो कटोरी भर के गेहूँ के आटा ली हूँ, एक कटोरी भर के मैं गुड़ ली हूँ। गुड़ का टुकड़ा बिल्कुल छोटा करके भरें। और ये सोंठ पाउडर है, एक चम्मच भर के ली हूँ, जो अदरक को सुखाकर बनाते हैं। ये आटा जो है वज़न में 300 ग्राम है और 300 ग्राम ही मैं गुड़ ले ली हूँ। गुड़ का टुकड़ा छोटा करके कटोरी में भरेंगे तभी सही होगा, अगर बड़ा टुकड़ा रहेगा तो गुड़ कम हो जाएगा, आटा ज़्यादा हो जाएगा, गुड़ की पापड़ी आपकी सही नहीं बनेगी। वज़न में बराबर है। गुड़ के साथ ये सोंठ पाउडर बहुत अच्छा लगता है, इसकी तासीर गर्म होती है। सर्दियों में सोंठ बहुत ही फ़ायदा करती है, गुड़ के साथ खाएंगे तो सर्दी खांसी में बहुत फ़ायदा करती है। ये सूखे नारियल का बुरादा है, आधी कटोरी मैं ली हूँ। इसकी क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, आपको अच्छा लगे तो डालें, नहीं तो ना डालें। गैस पे मैं एक कढ़ाई रखी हूँ। ये जो मैं घी ली हूँ साठ ग्राम है, इसमें से मैं तीन चम्मच घी डाल दे रही हूँ, देसी घी डाल रही हूँ। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। अब मैं दोनों कटोरी का गेहूं का आटा डालकर धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए इसे 10 से 12 मिनट तक भूनेंगे लो फ्लेम पर। अगर आप गैस का फ्लेम तेज़ कर देंगे तो जल्दी से कलर आ जाएगा, आटे का कलर ब्राउन हो जाएगा पर टेस्टी नहीं होगा और कच्चा रह जाएगा। धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए इसे भूनेंगे तो इसका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और इस तरीके से कलर इसका लाइट ब्राउन हो जाएगा, आप देख पा रहे होंगे। और इसमें मैं नारियल के बुरादा डाल दे रही हूँ। नारियल के बुरादा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, जितना ज़्यादा डालेंगे उतना ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। मैं आधी कटोरी डाली हूँ, थोड़ा सा भुन जाएगा। और इसमें मैं दो चम्मच घी और डाल दे रही हूँ, लगभग चालीस ग्राम घी मैं इसमें डाल दी हूँ। थोड़ा सा पकाएंगे घी के साथ आटे को और अच्छा टेस्ट आ जाएगा।
गेहूँ का आटा हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है, इसमें विटामिन और कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए मैं गेहूँ का आटा इस्तेमाल करी हूँ। आप चाहें तो मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आटा भुन चुका है, मैं एक बर्तन में निकाल ले रही हूँ और इसी कढ़ाई में गुड़ को मैं गला लूँगी। कढ़ाई में गैस पे फिर से रख दी हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी ताकि गुड़ गलाने में आसानी हो। चार चम्मच पानी में डाल ली हूँ। अगर आपका गुड़ बिल्कुल नरम है तो इतना ही पानी डालें, गुड़ कड़ा हो तो दो से तीन चम्मच पानी और डाल सकते हैं। मैं इसमें गुड़ डाल दी हूँ और धीमी आंच पर इसे गला ले रही हूँ। गुड़ आप बारीक टुकड़ा करके भरेंगे कटोरी में तभी सही होगा और धीमी आंच पर इसे गलाएंगे। आंच तेज़ नहीं करेंगे, नहीं तो जल्दी से गुड़ जल जाएगा। लगातार चलाते जाएंगे। और गुड़ में भी बहुत सारे पौष्टिक तत्व होते हैं। इसमें प्रचुर मात्रा में प्रोटीन होता है गुड़ में, जो हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। आयरन, विटामिन और कैल्शियम भी होता है। जब गुड़ इस तरीके से पकने लगे तब इसमें घी डाल दें, अगर आपको पसंद हो तो। मैं दो चम्मच घी इसमें डाल दी हूँ। और एक बात का ध्यान दें, जैसे ही गुड़ गल जाए, इस तरीके से फूल जाए, वैसे ही तुरंत गैस ऑफ कर दें। गुड़ को पकाएं ना, तुरंत गैस ऑफ करके आटा डाल दें भुना हुआ। अगर गुड़ को पकाएंगे तो आपकी गुड़ पापड़ी बिल्कुल कड़ी हो जाएगी, खाने में अच्छी नहीं लगेगी, बहुत ही कड़ी बन जाएगी। जैसे गुड़ गल जाए, पकने लगे, जैसे फूल जाए, तुरंत गैस ऑफ करके आटा डाल के अच्छे तरीके से मिला लेंगे। और ये सौंठ पाउडर भी डाल देंगे। बढ़िया से मैं मिला ले रही हूँ, थोड़ा जल्दी करेंगे, नहीं तो गुड़ पापड़ी इसी में सेट होने लगेगी। अब मैं इसे नीचे उतार लूँगी, बढ़िया से मिला लूँगी नीचे उतार के। वैसे मिल चुका है। ध्यान दें गुड़ को पकाए ना। और एक थाली में मैं एक चम्मच घी डालनी, छोटा चम्मच, बढ़िया से लगा देंगे ताकि इसमें गुड़ पापड़ी चिपके ना, आसानी से छोड़ दें। थोड़ा सा मैं मिला ली हूँ। अच्छे तरीके से इसको मिलाएं और थाली में पलट लेंगे। आप किसी भी बर्तन में इसे सेट कर सकते हैं, थाली में या बर्फ़ी के ट्रे हो, प्लेट हो, किसी में भी सेट कर सकते हैं। इसे फैला देंगे, बराबर कर देंगे हर तरफ और कटोरी के तले में घी लगाकर इस तरीके से चिकना कर देंगे, थोड़ा दबा देंगे ताकि अच्छे तरीके से सेट हो जाए। इसे पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देंगे, फिर पीस काट देंगे इसकी। ज़्यादा देर के लिए नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो पीस काटने में दिक्कत होगी। पीस थोड़ी सी छोटी या बड़ी काट सकते हैं, जैसे आपको अच्छी लगे।
गुड़ ठंडा होते ही जमने लगता है, सेट हो जाता है। इस गुड़ पापड़ी को आप कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे, फिर किसी भी एयरटाइट कंटेनर में रख के डेढ़ से दो महीने तक खा सकते हैं, ख़राब नहीं होती है। इसकी पीस मैं निकाल ले रही हूँ। वैसे गुड़ पापड़ी पतली ही बनाते हैं, बहुत मोटी पीस इसकी नहीं होती है। मैं इसलिए बड़े बर्तन में फैला दी कि इसकी पीस पतली बने। आप चाहें तो मोटी पीस भी बना सकते हैं। बहुत आसानी से इसकी पीस निकल जा रही है, देखें। मैं सारी पीस इसकी निकाल ले रही हूँ, एक प्लेट में लगा दे रही हूँ। गुड़ और गेहूँ के आटा दोनों ही हेल्दी होते हैं। मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। इसको आप चाहें बेसन से भी बना सकते हैं, इसमें सूजी भी डाल के बना सकते हैं, किसी भी आटा को डाल के आप बना सकते हैं। और सारी पीस आसानी से छोड़ दे रही है, थाली में चिपक भी नहीं रही है। गुड़ पापड़ी मैं एक प्लेट में लगा दे रही हूँ और इसके ऊपर आप कोई भी ड्राई फ्रूट अपनी मनपसंद लगा सकते हैं। घर पे खा रहे हैं, कुछ नहीं लगाएंगे तो भी चलेगा। मैं रख दे रही हूँ इस पर काजू का टुकड़ा। ये सर्दियों के लिए स्पेशल मिठाई है। इसमें गुड़ डाली हूँ और सोंठ पाउडर डाली हूँ, जो हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। वीडियो पसंद आने पर लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।